Brought to you by Biz Analyst.
ना कंप्यूटर ना फाइल, अब Tally data on mobile Biz Analyst के साथ।
सिफारिशों में सबसे पहले क्रम आता है किताबों का। पहली किताब है आईपीएस ऑफिसर अमित श्रीवास्तव की, जो कि देहरादून में पोस्टेड है फिलहाल, लिखी हुई कहानियों की किताब जिसका शीर्षक है Kotwal Ka Hukka. इसे काव्यांश प्रकाशन ने छापा है। अगर टाइटल स्टोरी की बात करूं तो ये बड़ी दिलचस्प है। एक कोतवाल और उसका रौला, और फिर वो रौला कैसे खत्म होता है, किस घटना से, और इस पूरी घटना में हुक्के का क्या काम है। आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि ऐसे कुछ किरदार, ऐसी कुछ घटनाएं तो मेरे गांव, कस्बे और शहर में भी हुई हैं। इसके अलावा भी पुलिस महकमे से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी कहानियां हैं। I strongly recommend this book. दूसरी किताब प्रभात प्रकाशन से ये किताब आ रही है। संतोष कुमार पत्रकार हैं। आपने इनकी पहले भी एक किताब के बारे में सुना होगा, हमने किताब वाला भी किया था, भारत कैसे हुआ मोदीमय। इनकी अब ये दूसरी ज़रूरी किताब संघ और सरकार, वाजपेयी से मोदी तक, संघ भाजपा के रिश्तों की इनसाइड स्टोरी। इसमें इनसाइड स्टोरी भी है और कई रोचक प्रसंग भी हैं। मसलन उदाहरण के लिए, ये तो हमें पता है कि अटल बिहारी वाजपेयी विदेश के दौरे से आते हैं, आडवाणी को चिट्ठी लिखते हैं, गोविंदाचार्य के मुख नहीं मुखौटा वाले कथित बयान का जिक्र करते हैं और दशहरे की शुभकामनाएं देते हैं, और उसके बाद गोविंदाचार्य को अध्ययन के लिए अवकाश मिल जाता है। पर यह कितने लोगों को पता है कि जब दूसरी दफा गोविंदाचार्य की भाजपा में वापसी लगभग तय थी, तब किसने वीटो किया? क्योंकि अटल ने तो तब कह दिया था ठीक है आप देख लीजिए। ऐसे कई रोचक किस्से, कई व्याख्याएं आपको संतोष कुमार की इस किताब में मिलेंगी। तीसरी किताब कमाल के संगीतकार, गीतकार, गायक राहगीर की, ये इनका नाम है, इसी नाम से इनका यूट्यूब चैनल है जिस पर कमाल के गीत हैं। फूलों की लाशों में ताजगी चाहता है वगैरह वगैरह। अगली लाइन बीप करनी पड़ेगी। कुछ गद्य भी है, कुछ कविताएं भी हैं और कुछ प्रसंग भी हैं। चौमू के चौराहे पर एक बूढ़ा बैठा नंगा, आते जातों को पूछता कि क्यों भाई चंगा, जो रुक जाता उसे बोलता कि सुन भाई सेठा, जा आगरा मुंह में ले ले आगरे का पेठा, या जयपुर जाके रंग वाले पिछवाड़ा गुलाबी, मुझे लगा कि कोई पागल या फिर है शराबी, मैं वेला था जा बैठ गया उसके बाजू में और पूछा बाबा जी क्यों लगाई है तूने ये चिल्लम चिल्ली, वो बोला जाहिलों का कोई शहर है, क्या जयपुर क्या दिल्ली। इस तरह की कई कविताएं आपको मिलेंगी। किसी मल्लाहे का बेटा जब नाव डुबोता है, घर वालों की नज़रों में वो नाम डुबोता है, जिंदा रहने के सारे वो दांव डुबोता है।
ये कयामत नहीं है तो और क्या है, मुझे मैखानों में लोग संभले संभले मिल रहे हैं। जिंदगी कितनी है इस बात का कोई भरम नहीं मुझे, मैं मैदान जंग में पड़े घायलों की तरह हूँ। तो ऐसी कितनी ही कविताएं हैं जिसके अंश मैंने मार्क कर रखे हैं। हिंद युग्म से राहगीर की ये कविताओं की किताब आई है। आखिरी में पांच गद्यांश भी हैं, उसमें जो मेरा प्रिय है सुनिएगा गौर से। अगर तुम्हें दफ्तर से आकर जूते खोलते हुए लगता है कि मुझे जिंदा रहने के लिए इतना क्यों लड़ना पड़ता है, तो किसी इतवार को बैठना दोपहर में अपने सोफे पर और कोई खिड़की ज़रा सी खोल देना, तुम्हें दुख के साथ ही मिल जाएंगे किसी और भाषा में कराहते हुए। राहगीर, तीसरी रिकमेंडेशन। चौथी किताब रूपा पब्लिकेशन से आई है, vinod rai, कैग के तौर पर हमने इनका नाम सुना, Comptroller and Auditor General of India, CAG, Bharat के सरकार को ऑडिट करने वाला, भारत का एग्जामिनर। vinod rai को एक और रोल मिला कोर्ट के आदेश से। जस्टिस मुदगिल और जस्टिस लोढ़ा कमेटी की रपटों के बाद एक सीओए बनाया गया, एडमिनिस्ट्रेटर्स का एक पैनल बनाया गया जिसकी अध्यक्षता vinod rai कर रहे थे। मकसद बीसीसीआई, भारत में क्रिकेट के प्रशासन को दुरुस्त करना, उसमें व्याप्त अनियमितताओं को किनारे करना। vinod rai ने जब ये पद संभाला तो उन्हें उनके हिसाब से पूर्व सूचना नहीं थी, वो एयरपोर्ट पर थे, अचानक से उन्हें पत्रकारों के फोन आने लगे उनकी रिएक्शन के लिए, और तब उन्होंने एक टीवी पत्रकार को कहा था कि मैं सिर्फ एक नाइट वॉचमैन की तरह हूं। जो क्रिकेट की शब्दावली से वाकिफ हैं वो जानते हैं नाइट वॉचमैन टर्म उस प्लेयर के लिए यूज़ किया जाता है जो अमूमन बैटिंग ऑर्डर में बहुत नीचे होता है, लेकिन अगर एक दो विकेट गिर गए और कुछ ही ओवरों का खेल बाकी है तो उसे भेज दिया जाता है कि जाओ और थामे रहो, नाइट वॉचमैन। तो उनको भी लगा था कि वो कुछ देर के लिए पारी खेलने आए हैं, पर पारी लंबी खिंची। इस दौरान क्या रहे vinod rai के तजुर्बे? क्रिकेट के नामचीन प्रशासकों ने, भूतपूर्व प्रशासकों ने, क्रिकेट के नामचीन खिलाड़ियों ने क्या बर्ताव किया, वो कैसे दिखते हैं सामने और कैसे हैं अपने ड्रेसिंग रूम में और उसके पीछे की पॉलिटिक्स में, ये सब ब्यौरे आपको मिलेंगे इस किताब में। Not just a nightwatchman, Rupa से ये किताब आई है। पांचवी और आखिरी किताब जो कि हार्पर कॉलिंस से आई है, the great shutdown, a story of two Indian summers, Jyoti Mukul की लिखी ये किताब है। आप भूल तो नहीं गए ना वो दो बरस और उस बरस के सबक, महामारी और महामारी के दौरान की बंदी, एक बड़ी आबादी का आवागमन, रोजी रोटी का संकट और इन सब के बीच जिंदा रहने की लड़ाई, जिस्मानी तौर पर, दिमागी तौर पर, उस हालात को बयां करती है ये किताब। तो ये पांच किताबें हफ्ते की सिफारिश में है, हमारी सिफारिश में है। एक सीरीज भी है कमाल की लिखी, दुर्गेश सिंह की लिखी सीरीज gullak, जिसका सीजन थ्री आया है। ये सोनी लिव पर सीरीज आई है, अद्भुत है। इसमें अली साहब की, सॉरी जमील खान साहब की और गीतांजलि कुलकर्णी की जो एक्टिंग है वो अद्भुत है। और जो उनके बेटे बने हैं दोनों, वो कलाकार, जो बिट्टू की मम्मी बनी है आ, वो कलाकार, तो जो राइटिंग है, हम मध्यवर्गीय घरों की जो छोटी छोटी खुशियां हैं, छोटे छोटे गम हैं, उसको बहुत खूबसूरती से पिरोया गया है। तो मेरी तो ये ऑल टाइम फेवरेट सीरीज़ हो चुकी है। अगर आपने नहीं देखी तो आप इसके तीनों सीज़न देख लीजिए। तो ये एक सीरीज़ है, एक फ़िल्म भी है, थोड़ी पुरानी है। आ, हमारी एक दोस्त हैं, न्यूयॉर्क में रहती हैं और लिखने पढ़ने की शौकीन हैं, तो उन्होंने ये एक बातचीत के क्रम में फ़िल्म सुझाई थी। जर्मनी पर केंद्रित ये फिल्म है, the life of others. तो दो कलाकार हैं और उनको निरखता एक जासूस है, ये प्लॉट है। पुरानी फिल्म है, लेकिन आप खोजेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो ये हमारी सिफारिशें हैं। बाकी एक सिफारिश हमें आपसे चाहिए। दिल्ली एनसीआर के विद्वान बताएं कि सबसे शानदार छोले भटूरे और सबसे शानदार छोले कुलचे कहाँ पर मिलते हैं। कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, बड़ी मदद होगी, क्योंकि हमारे एक और दोस्त हैं जो आ रहे हैं और परदेश से आ रहे हैं और उनकी खास फरमाइश यही है कि गुरु बरसों बरस बीत गए, तीन बरस के बाद देश आ रहा हूँ, सबसे पहले चाप के चना निपटाना है। तो हमने सोचा कि अपने lallantop के दर्शक परिवार से फूड रिकमेंडेशन मांगी जाए। आप अपना ख्याल रखिए, परिवार के साथ और अपने साथ समय बिताते रहिए, अध्ययन के लिए गुंजाइश निकालते रहिए और गाने भी ज़रूर सुनिए। और जब सुनिए तब पूरी तरह से दत्तचित्त होकर सिर्फ गाने सुनिए। मैं क्या सुन रहा हूँ आजकल? मैं कभी प्रतीक कुहाड़ को सुनता हूँ, कभी ओशो जैन को, कभी अनूप को, कभी राहगीर को, कभी तावा चाके को। आप भी बताइए आपकी म्यूजिक लिस्ट में इन दिनों क्या है। अब रुखसती का वक्त। Have a happy weekend, bye bye.